Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रीजनिंग के प्रश्नों को हल करेंगे, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, देखिए यहाँ पर कुछ अंक दिए गए हैं आव्यूह के रूप में। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क जो दिया गया है वहाँ पर कौन सा अंक आएगा ये ज्ञात करना है। तो देखिए ये अंकों में क्या होता है, या तो लंबवत या क्षैतिज, कोई ना कोई संबंध होता है। तो देखिए यहाँ पर जो है नीचे में अंक दिया गया है, मतलब इनके बीच में जो है वो लंबवत संबंध होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आठ छः दो, इनको जोड़ना घटाना या गुणा करके चार लाना है। ठीक है, तो देखते हैं यहाँ पर क्या संबंध है। देखिए यहाँ पर आठ और छः चौदह, चौदह और दो अठारह, तो नहीं आ रहा है संबंध, तो क्या करते हैं घटा के देखते हैं। देखिए आठ में से छः घटाते हैं, कितना बचेगा दो, और उसमें दो जोड़ देते हैं तो कितना आ जाएगा चार आ जाएगा। ठीक है, वैसे ही दूसरी श्रृंखला में करके देखते हैं, बारह में से पाँच घटाते हैं, कितना बचेगा सात, और उसमें जोड़ देते हैं आठ, तो कितना आ जाएगा पंद्रह आ जाएगा। तो देखिए इसका नियम क्या हो जाएगा, आठ में से छः घटा देंगे और उसमें दो जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा चार आ जाएगा। ठीक है, आठ में से छः गया दो बचा और दो जोड़ेंगे तो चार आ जाएगा। वैसे ही यहाँ पर बारह में से पाँच घटा देंगे और आठ जोड़ देंगे। ठीक है, तो बारह में से पाँच गए सात बचा और सात में आठ जोड़ देंगे तो पंद्रह आ जाएगा। ठीक है, वैसे ही यहाँ पर क्या करना है, क्वेश्चन मार्क में क्या आएगा ये ज्ञात करना है। तो देखिए क्या करते हैं, तेरह में से दस घटा देते हैं। ठीक है, तेरह में से दस घटाएंगे तो कितना बचेगा तीन बचेगा। अब देखिए अठारह लाना है हमें, तो क्या करना है, अठारह में से तीन घटा देते हैं, अठारह में से तीन घटाएंगे कितना बचेगा पंद्रह। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन मार्क की जगह कितना आना चाहिए पंद्रह, करके देखते हैं, तेरह ऋण दस, ठीक है, तेरह ऋण दस में पंद्रह जोड़ देते हैं। देखिए तेरह में से दस गया तीन बचा और उसमें पंद्रह जोड़ेंगे कितना आएगा अठारह। तो देखिए यहाँ पर अठारह आ रहा है, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आ जाएगा पंद्रह आ जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, देखिए यहाँ पर भी एक अवयव दिया गया है जिसमें अंक हैं, तो इनके बीच में भी या तो क्षैतिज या लंबवत कोई ना कोई संबंध होगा इनके बीच। तो यहाँ पर जो खाली स्थान दिया गया है उसमें क्या आएगा ये ज्ञात करना है, यहाँ पर किसी भी प्रकार का संबंध बनाकर। तो देखिए यहाँ पर करके देखते हैं हम जोड़ना घटाना। तो सबसे पहले जोड़ के देखते हैं। देखिए चौबीस धन इकतीस धन छब्बीस, कितना आता है? चार और एक पाँच, पाँच और छः ग्यारह की एक बचा एक, तो एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और दो आठ, इक्यासी आया। अब दूसरे में भी देखते हैं, बीस धन पच्चीस धन छत्तीस, जोड़ते हैं, शून्य और पाँच पाँच, पाँच और छः ग्यारह की एक, कितना बचा? एक, तो एक और दो तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और तीन आठ, यहाँ पर भी इक्यासी आ गया। ठीक है, तो देखिए दोनों में इक्यासी आ रहा है योग। तीसरे में क्या करना है, जो खाली स्थान है उसकी जगह क्या अंक आएगा ये ज्ञात करना है। तो हम क्या करते हैं, सैंतीस और ये उन्नीस को जोड़ देते हैं। ठीक है, तो सात और नौ सोलह, सोलह की छः बचा एक, एक और तीन चार, चार और एक पाँच, तो देखिए छप्पन आ गया। तो क्या करते हैं, इक्यासी में से छप्पन को घटा देते हैं। ठीक है, तो देखिए एक से तो छः घटेगा नहीं, यहाँ से एक उधार ले गए, तो यहाँ पर कितना हो गया? ग्यारह, ग्यारह में से छः गए पाँच बचेगा। अब यहाँ एक उधार ले गए हैं तो यहाँ बचा सात, सात में से पाँच गया दो। ठीक है, तो कितना आ गया? पच्चीस आ गया। अब देखिए जोड़ के देखते हैं आंसर सही है या नहीं। तो सैंतीस धन पच्चीस धन उन्नीस, ठीक है, यहाँ पर खाली स्थान की जगह पच्चीस रख दिए। अब जोड़ते हैं, सात और पाँच बारह, बारह और नौ इक्कीस, इक्कीस की एक, कितना बचा? दो यहाँ पर लिख देंगे। तो दो और तीन पाँच, पाँच और दो सात, सात और एक आठ, कितना आ गया? इक्यासी आ गया। तो यहाँ पर भी इक्यासी आ रहा था, यहाँ भी इक्यासी और यहाँ पर भी इक्यासी आ गया। इसका मतलब क्या है, पच्चीस हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, जो कि खाली स्थान की जगह पर आएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, देखिए यहाँ पर भी एक आव्यूह की संरचना दिया गया है जिसमें खाली स्थान पर कौन सा अंक आएगा ये ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर भी या तो लंबवत या क्षैतिज कोई ना कोई संबंध होगा, तो वह संबंध को देखते हैं। देखिए यहाँ पर जोड़ना घटाना नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर एक बड़ी संख्या है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर करके देखते हैं, हम गुणा करेंगे छः का गुणा सात से और उसमें से पाँच घटा देंगे, इस प्रकार का प्रारूप लग रहा है यहाँ पर। तो करके देखते हैं, छः गुणा सात कितना आ जाएगा, छः सात बयालीस, बयालीस में से पाँच घटा देंगे कितना आ जाएगा, सैंतीस आ जाएगा। ठीक है, पहला अंक तो सही आ रहा है। अब दूसरे में करके देखते हैं, पाँच गुणा छः, पाँच छक्का तीस, तीस में से सात घटा देंगे तो कितना बचेगा, तेईस बचेगा यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ पर भी तेईस सही आ रहा है। तो क्या करना है हमें, देखिए यहाँ पर क्या आएगा ये ज्ञात करना है। तो हमें क्या करना है, चार का गुणा पाँच से करना है। ठीक है, चार गुणा पाँच तो कितना आएगा, चार पंचे बीस आ जाएगा। अब बीस में से इस छः को घटा देंगे। ठीक है, तो बीस में से छः घटेगा तो कितना बचेगा, चौदह बचेगा। ठीक है, तो चौदह इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में यदि देखें तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, देखिए यहाँ पर एक वर्ग दिया गया है जिसमें अंक लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर खाली स्थान में कौन सा अंक आएगा ये हमें बताना है। तो देखिए यहाँ पर बड़ी संख्या है, यहाँ भी बड़ी संख्या है। ठीक है, तो यहाँ पर छोटी संख्या आ रही है नीचे, तो इनके बीच क्या है, या तो क्षैतिज संबंध होगा या लंबवत संबंध होगा। तो देखिए इनके बीच कुछ ना कुछ संबंध होगा, तो उस संबंध को देखना है और हमें खाली स्थान में क्या आएगा ये ज्ञात करना है। देखिए 25, यहाँ पर 25 दिया है, यहाँ 36 दिया है और यहाँ पर उनचास। तो लगभग ये सारे जो दिए हैं ये वर्ग दिए हैं जो कुछ ना कुछ का वर्ग होता है। तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं वर्गमूल 25 और वर्गमूल 36। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, 25 का एक का वर्ग है 5 का, तो ये वर्गमूल से निकलेगा तो 5 आ जाएगा और 36 वर्गमूल से निकलेगा तो कितना आ जाएगा, 6 आ जाएगा। अब ये दोनों अंकों का वर्गमूल ले लिए और उसको जोड़ देते हैं तो कितना आ जाएगा, 5 और 6 11 आ जाएगा। ठीक है, देखिए एक तो हमारा सही आ रहा है, दूसरे में करके देखते हैं, उनचास का वर्गमूल निकाल लेंगे और इक्यासी का भी वर्गमूल निकाल लेंगे। तो उनचास का वर्गमूल क्या होता है, सात होता है, क्योंकि सात का वर्ग होता है उनचास। धन इक्यासी का का वर्ग होता है नौ का, नौ नौ इक्यासी होता है। अब देखिए सात और नौ सोलह होता है, तो हमारा दूसरा अंक भी सही आ रहा है, सोलह आ रहा है। तो अब क्या करना है हमें, यहाँ पर देखिए सोलह का वर्गमूल लेना है और चौंसठ का लेना है। सोलह का एक का वर्ग है, चार का वर्ग है और चौंसठ का एक का वर्ग है, आठ का वर्ग है, तो दोनों को जोड़ देंगे, चार और आठ कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। ठीक है, तो ये बारह हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में यदि देखें तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।